Hello student, welcome to Atul Education. तो फ्रेंड, इस वीडियो के अंदर हम लोग टर्म्स एग्जाम जो आपके होने वाले हैं 50 मार्क्स के टर्म्स एग्जाम के लिए कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखने वाले हैं। वो भी सबसे इंपॉर्टेंट है कि चैप्टर वाइज देखेंगे कि हर एक चैप्टर का कौन-कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट्स है, कौन-कौन से क्वेश्चन के ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करना है और एग्जाम में अच्छे से प्रिपेयर करके जाना है। तो चलो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वीडियो में हम लोग OCM सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। इसके बाद SP, इकोनॉमिक्स, हिंदी, इंग्लिश जो भी सब्जेक्ट है, हर एक सब्जेक्ट का मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर अपलोड कर दूंगा। आपके लिए एग्जाम के लिए कम टाइम रहेगा तो इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आप प्रिपेयर करके जा सकते हो स्टूडेंट, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा एग्जाम के लिए। तो यहाँ पर सबसे पहला जो चैप्टर आपका है उसका नाम है introduction to commerce and business. इसके अंदर से जो आपको सबसे पहले पढ़ना है स्टूडेंट वो है आपको यहाँ पर explain the following terms and concept types के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसके अंदर बिजनेस क्या होता है, प्रोफेशन क्या होता है और एम्प्लॉयमेंट क्या होता है। एक क्वेश्चन आपको स्टडी कर लेना है। यदि हम लोग फर्स्ट चैप्टर के डिस्टिंग्विश की बात करें तो यहाँ पर आपको जो डिस्टिंग्विश पढ़ना है, आप लोग डिस्टिंग्विश बिटवीन इंडस्ट्री और कॉमर्स के बीच में पढ़ सकते हो और डिस्टिंग्विश बिटवीन बिजनेस और कॉमर्स का पढ़ लेना आपको। और जस्टिफिकेशन के टाइप के क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं, जस्टिफाई द फॉलोइंग स्टेटमेंट, जिसके अंदर आपको पूछा जाएगा commerce is a wider terms of trade है क्या, जस्टिफाई करना है आपको। तो आप इसके बारे में कैसे लिखना है, कैसे आपको प्रिपरेशन करना है, स्टूडेंट अच्छे से प्रिपेयर कर लेना बहुत ही इंपॉर्टेंस होता है। दूसरा, wholesaler is a link between the retailer and manufacturer. बोलता है होलसेलर जो है वो लिंक करता है किसको, बिटवीन रिटेलर और मैन्युफैक्चरर के बीच में। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Retailer is a direct contact with the ultimate consumer. बोलता है रिटेलर जो रहते हैं उनका डायरेक्ट कॉन्टेक्ट रहता है किससे, कंज्यूमर से। तो ये आपके क्या है, जस्टिफिकेशन के क्वेश्चन है। जो शॉर्ट नोट्स है स्टूडेंट यहाँ पर पूछा जाएगा डिफाइन दी बिजनेस क्या होता है, एक्सप्लेन इट्स द फीचर्स क्या है। दूसरा एक्सप्लेन द बिजनेस ऑब्जेक्टिव क्या है, what do you mean by the commerce क्या होता है, state any four features of employments क्या होता है। ये आपके शॉर्ट नोट्स और लॉन्ग आंसर है। इसके बाद चैप्टर नंबर 2 के कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो देखते हैं। उससे पहले स्टूडेंट एक छोटा सा अनाउंसमेंट आप लोग के लिए। आ, सब यहाँ पर यदि आप लोग में से स्टूडेंट कोई भी FYJC SYJC के लिए क्लासेस ज्वाइन करना चाहता है स्टूडेंट, तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। आपको ये पूरा डिटेल मिल जाएगा क्लासेस का। आप लोग को मेरा नंबर चाहिए तो नंबर आप लोग ले सकते हो, मुझे व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हो क्लासेस ज्वाइन करने के लिए। नंबर है nine eight two zero eight two seven six seven four. और ये पीडीएफ आपको Telegram Channel पे मैं आपको सेंड कर दूंगा, तो आप लोग को यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram Channel का लिंक भी मिल जाएगा और व्हाट्सअप ग्रुप का भी लिंक मिल जाएगा, जिसके जिसमें आपको ये सब पीडीएफ हर एक सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आपको मिल जाएगा, गाइडेंस भी आपको मिल जाएगा।
अभी हम लोग आते हैं स्टूडेंट सेकंड चैप्टर पे, देखते हैं कि सेकंड चैप्टर में क्या इंपॉर्टेंस है यहाँ पर। तो जो सेकंड चैप्टर है उसका नाम है आपका ट्रेड है, जिसमें आपको define the terms and concept के अंदर आपको पढ़ना है होलसेल ट्रेड क्या होता है, मॉल क्या होता है, डिपार्टमेंटल स्टोर क्या है, फॉरेन ट्रेड क्या है। अभी इसके डिस्टिंग्विश आपको इसमें पढ़ना है, इस चैप्टर से distinguish between wholesaler and retailer क्या होता है ये पढ़ना आपको। दूसरा डिस्टिंग्विश बिटवीन इंपोर्ट ट्रेड क्या होता है और एक्सपोर्ट ट्रेड क्या होता है, ये दोनों के डिस्टिंग्विश पढ़ने हैं। यहाँ पर आपको लिखना है जस्टिफाई द फॉलोइंग स्टेटमेंट, आपको जस्टिफाई करना है। Wholesaler maintain the price stability maintain करता है, इसको जस्टिफाई करना है, आपको लिखना है। Retailer provide the home delivery of the goods customer, बोलता है रिटेलर होम डिलीवरी के लिए गुड्स प्रोवाइड करता है कस्टमर को। Packing play important role in the selling of the product in supermarket. ये सब आपके जस्टिफाई के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चैप्टर टू से। यदि हम लोग शॉर्ट नोट्स की बात करें स्टूडेंट, तो शॉर्ट नोट्स में आपको जो क्वेश्चन पढ़ने हैं वो explain the preliminary stage of import procedure क्या है, what are the main features of wholesaler क्या होता है, explain the different service of retailer क्या क्या है, what is the export trade क्या होता है और explain the procedure for in retail. तो ये आपके शॉर्ट नोट्स और लॉन्ग आंसर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि हम लोग चैप्टर थर्ड की बात करें तो चैप्टर का नाम है आपका small scale industry and business, जिसके अंदर आपको पढ़ना है एक्सप्लेन द फॉलोइंग टर्म्स क्या होते हैं, कॉन्सेप्ट क्या होते हैं, जिसके अंदर आपको स्मॉल स्केल इंडस्ट्री क्या है और सर्विस सेक्टर क्या होता है, टर्म्स और कॉन्सेप्ट के लिए दो क्वेश्चन पढ़ लेना है। इस चैप्टर में डिस्टिंग्विश है नहीं तो आपको डिस्टिंग्विश पढ़ने की जरूरत नहीं है। जस्टिफाई द फॉलोइंग स्टेटमेंट के लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है आपको generally the small scale industry होती है, ये आपको जस्टिफाई करना है। इसके बाद शॉर्ट और लॉन्ग आंसर की बात करें हम लोग तो यहाँ पर देख सकते हो शॉर्ट एंड लॉन्ग आंसर जो है चैप्टर नंबर थ्री में वो आपका है write any six advantage of small scale industry के छः कोई भी एडवांटेज लिखने हैं, और state any five problem face by small scale industry, small scale industry कौन से पांच प्रॉब्लम फेस करती है वो आपको लिखना है। Explain the process of establishment of small scale industry, small scale industry को हम लोग कैसे इस्टेब्लिश कर सकते हैं, कैसे शुरू कर सकते हैं, इसके प्रोसेस क्या है, ये आपको स्टडी करना है। जो चैप्टर नंबर फोर है स्टूडेंट उसका नाम है फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, जिसके अंदर आपको स्टडी करना है following the terms and concept के अंदर सोल ट्रेडिंग कंसर्न क्या होता है, करता क्या है, नॉमिनल पार्टनर्स क्या होता है, जॉइंट स्टॉक कंपनी क्या है। और यदि हम लोग डिस्टिंग्विश की बात करें तो इस चैप्टर में डिस्टिंग्विश बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
ये चैप्टर ही बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट एक्चुअली में। और डिस्टिंग्विश में आपको प्राइवेट लिमिटेड कंपनी क्या होता है, पब्लिक लिमिटेड कंपनी क्या होता है, ये आपको पढ़ना है। और distinguish between sole trading concern क्या होता है, पार्टनरशिप फर्म क्या होता है, ये आपको पढ़ना है। और डिस्टिंग्विश बिटवीन कोऑपरेटिव सोसाइटी और पार्टनरशिप फर्म क्या होता है। और जस्टिफाई के लिए भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत सारे हैं। The liabilities of sole trading is unlimited होता है। दूसरा है joint stock company can be raise huge amount of capital raise कर सकती है। There is the separation of ownership and management in joint stock company में दोनों अलग अलग होते हैं। All the partners take active parts in day to day management of the business में एक्टिव पार्ट्स पार्टिसिपेट करता है। और इस चैप्टर की जो शॉर्ट नोट्स है या लॉन्ग आंसर है उसके अंदर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टूडेंट वो है आपका state any six features of sole trading concern क्या होता है, state any four merit demerits of joint stock family business के मेरिट डीमेरिट्स क्या है। इसके अलावा explain the features of joint stock company के फीचर्स क्या है, explain the features of partnership firm क्या है। ये सब इसकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट। तो आप लोग स्टूडेंट व्हाट्सअप ग्रुप और Telegram Channel को ज्वाइन कर लो। आप लोग यदि इंस्टाग्राम आईडी पे भी मुझे फॉलो करना चाहते हो तो आप लोग फॉलो कर सकते हो स्टूडेंट। Atul sir स्लैश में आके वन यहाँ पे dash one Atul sir one डालोगे स्टूडेंट तो आपको आ जाएगा। तो आप लोग इसमें इंस्टाग्राम आईडी पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो। और आप लोग यदि एडमिशन के लिए आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो क्लास तो आप लोग इस नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हो nine eight two zero eight two seven six seven four. आप अकाउंट को शॉर्टकट ट्रिक से सीख सकते हो। किसी भी क्लास के लिए एफ वाई जे सी से लेकर आप किसी भी स्टैंडर्ड तक स्टडी करते हो तो आप लोग को फ्री डेमो लेक्चर अटेंड करके आप चेक कर सकते हो। यहाँ पर एड्रेस भी है, आप इस एड्रेस पे विजिट कर सकते हो। Thank you so much.